हेलो व्यूवर्स आज मैं आपके लिए अपने वीडियो में लाई हूँ पर्दों को बांदने के लिए कि यह प्यारा सा कर्टेन होल्डर यह curtain holder पर्दों को tie करने के लिए है यह देखिए इसे आप पर्दे बानेंगे बहुत ही प्यारा लगता है पर्दों के बंदा हुआ यह तो यह मैंने monkey बनाया हुआ है तो आज अपनी वीडियो में मैं आपको यह monkey curtain holder बनाना बताऊंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है उनको thank you तो आएए मैं वीडियो शुरू करती हूं उसके लिए हमें चाहिए if aichi के थागखा सुई और क्रोश्या सुई धागा हमने ही किसा इस कि आईज को लगाने के लिया है कुर्ब इसके लिए कि लिए दो हमें ब्लैग क्लर के मोति हमें लेने हैर जो कहीं पडर मिल जाते हैं चोटë मोती है इस तरह से इस तरह के मोती आपको इसकी आइस के लिए चाहिए है तो यह मोती मैंने लिए है यह फाइवर की कॉटन यह हम इसके हातों में और इसके पैरों में भरेंगी और इसके हैड में सिर में और इसके बैग में भरेंगे उसको भरने के लिए हमें ये फाइवर की पॉटन चाहिए होगती है यहां पर हम इसको बनाने के लिए हमने पहले पिंक कलर को बना हुआ है अब हम इसको औरेंज कलर से बनाएंगे और इसकी कान और मुह बनाने के लिए ये ब्राउन कलर यूज करेंगे आप ब्लैक कलर भी यूज कर सकते हैं तो आए ये वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इसका हैड बनाएंगे इसका सिर्फ बनाने के लिए हम यहाँ पर सबसे पहले मैजिक सिर्कल बनाएंगे इस तरह से हम इसे बना लेंगी इसके बाद हम यहां पर छे चेन्ग बना एंगे एक छे चावल लेंगे इस लिए से दो तीन चार पाँच छे छे चावल बना कर पिर इस धागे को इस तरह से खीच देंगे यह हमने धागा खीच दिया है अब जो हमारा फर्स्ट चावल है यह इसमें से हम धागा निकालेंगे और इसको इस तरह से गोल कर देंगे हाँ यह हमारा बंद हो जाता है सरकर अब हमारे पास यह छे चावल है एक दो तीन चार पाँच छे सिक्स सिक्स चावल है हमारे पास अब हमें इन सभी में से दो बार क्रोश्या निकालना है एक दो इस में से एक और इसी में से दूसरी बार तुमारी सभी चावलों में से डबल बार हमें दहगा निकालना है मैजिक सर्कल में 6 और उसके बाद सबके डबल हो जाएंगे यानि कि हमारे पास 12 चावल होंगे 12 यह हमारे लास्ट यह हमारे पास हमें नेक्स लाइन शुरू करनी है उसके लिए हम यह पहला तो चावल है इसको सिंगल लेंगे एक पास और यह दूसरा चावल है उसमें से हम दो बार क्रोशिय निकालेंगे यह हमारे दो बार पहला हमारे सिंगल क्रोशिय उसके बार एक बार में एक में से दो बार निकालना है यह पहला सिंगल दूसरा डगर पहला सिंगल दूसरा डगर इस तरह से हमें यह पूरी लाइन पूरी करनी है यह हमारा पहला सिंगल एक में से दो बार डबल हो गया यह पहला सिंगल और दूसरा डबल पहला सिंगल दूसरा डबल यहां पहला सिंगल दूसरा डबल यहां पर हमारे यह लाइन फिनिश हो गया तो अब हमारी जो लाइन नेक्स शुरू होगी उसमें हम पहला सिंगल दूसरा सिंगल और तीसरा डबल लेंगे यह हमारा पहला सिंगल दूसरा सिंगल और यह तीसरा हम लेंगे एक मैं से दो बार डबल सिंगल यह हो गया हमारा डबल सिंगल यह हो गया डबल एहला सिंगल दूसरा सिंगल प्रिक्रोशी नमारा डबल सिंगल सिंगल डब सिंगल सिंगल और ये डब किया लायन फिनिश हो होए हमारी यह मैं मोली हो चुकी है अभरी नेक्श रूहोगी उसमें हम एक दो है जीसोगन तें सिंगल developments मज़ेए यहरे जर्लेए इस तरह से हमें 3 single, 1 double, 3 single, 1 double करके लाइन को पूरा करना है ये हमारा 3 single, 1 double, 3 single, 1 double के लाइन को पूरी हो गई है अब हमारी next लाइन शुरूर गी उसके लिए हम 1, 2, 3, 4 single उसके बाद double, 4 single और double इस तरह से लाइन बनाएंगे वन, टू, त्री, फोर, सिंगल, चार सिंगल लोगे, इसके बाद इसको हम एक मैं से दो बार, एक चार सिंगल एक डबल, एक, दो, तीन, चार सिंगल, और यह हमारा एक डबल, इस तरह से हम यह पूरी लाइन पूरी करेंगे, यह लाइन हमारी पूरी हो चुकी है, अब पूर, नेक्स्ट लाइन बनाएंगे, उसमें हम, पाँच सिंगल, एक डबल लेंगे, यह हमारी लास्ट पंदे और रह गए है, वान, टू, त्री, फोर, यह हमारा लास्ट नहीं यहां पर हमारा लास्ट हुआ है, इस से पता चलता है हमारा लास्ट कहां होगा है, यह हमारे सारे डबल डबल पंदे चल रहे हैं हां तक, तो यह हमारा लास्ट हो गया, और अब हमारा वान, टू, त्री, पूर, फाइफ पंदे सिंगल, और शिक्स डबल, यानि कि पाँच हमें सिंगल लेने हैं उसके बाद जो पंदा है उसे डबल लेना है एक दो तीन चार पांच और जो यह आएगा हमारा यह हमारा एक में से दो गार डबल तो यह डबल की लाइन आपको यहां अपने आप दिखाई दे जाएगी डबल की उपर डबल लाइन हमारी चल रही है इस तरह से यह उन हमारी मोटी है थोड़ी तो इसमें हमें पांच सिंगल एक डबल तक ही लेना है और अगर आपके उन पतली है तो आप छे सिंगल एक डबल तक इसको बढ़ाएए क्योंकि वो पतली है तो और छोटा होगा हूँ उसका सिर्थ थोड़ा छोटा बनेगा अगर आप इतना ही छोड़ देंगे इसलिए उसको एक लाइन उसे एक्स्ट्रा बढ़ा दीजी तो अब हमारा हमें आगे लाइन नहीं बढ़ाना है पंदा नहीं बढ़ाना है हमें अब में या सिंपल सिंगल सिंगल ही सारी लाइन को बनाना है सिंगल हमें अब डबल नहीं लेना है हमें सिंगल ही बढ़ाते जाना है इसको पूरा यहां तक हम इस सिंगल बढ़ाके इस पूरी लाइन को फिनिश कर लेते हैं यह हमारी लाइन पूरी हो गई यह देखे जैसे हमने यह सिंगल लाइन लिए तो यह कटोरी जैसा बन गया है कुछ क्योंकि हमने यह फंदा बढ़ाया नहीं था सिंगल लाइन ही तो यह अंदर मुड़ता हुआ जाएगा तो सीधी साइड हमारी यह है तो इसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे अब हमें इसको बनाना शुरू करेंगे अब हमें यह सिंगल सिंगल लाइन ही बनानी है यहाँ पर तो पहले लाइन हमारी बन चुकी है तो अब यहाँ पर हम 8 लाइन बनाएंगे अपनी पूरी सिंगल फंदों की ही आमको बढ़ाते जाना है कोई फंदा ने बढ़ाना है यह सिंगल लाइन ही हमें बनाते हुए 8 लाइन हमें बनानी है एक लाइन हमारी यह बन चुकी है उसके बाद हम 8 लाइन और बनाते चले जाएंगे और सिंगल ह करना है कोई पंद बढ़ाना नहीं है हमें इसको इसी तरह से बनाते जाना है कि देखें जहां से हमने सिंगल नाइन शुरू कि है वह हमने दूसरे कलर का धागा लगा दिया है इसमें फसादिया है जिसे हमारी कित्ती लाइन हमें बनाने हैं कितनी लाइन हमारी पूरी हो चुकी है तो हमारी पहली पूरी हो चुकी है यहां पर अभी हमारी दूसरी भी पूरी हो चुकी है यह देखें पहली पूरी हो गया है दूसरी शुरू हो रही है अब हम दूसरी को भी पूरा कर लेते हैं इस तरह से हमें यहाँ पर आठ लाइन बनानी है एट रोज बनाने के बाद फिर हम इसके फंदे घटाएंगी क्योंकि जब हम इसी क्रोशे घटाएंगे तब हमारा यह चेहरे का गोल होगा कि अब हमें आठ लाइनों को पूरा कर लेते हैं यह हमने अपनी एट रोज पूरी कर लिया है आठ रोज आठ लाइन हमारी पूरी हो चीकिए वान टू त्री पॉर पार शेक्स ऐवन एट अब हम इस दाए को निकाल देंगे अब हमारा यह इस तरह से दिखाई दे रहा है कि अब हम इसमें फंदे घटाना शुरूब बने लेंगे इसमें इसमें इस तरह से एक साइड का हिस्सा इसमें से इस तरह से एक साइड का हिस्सा लेना है और दूसरी साइड का भी दूसरे फंदे में से लेना है दूसरे फंदे में से भी पहला साइड और पहले फंदे में से भी पहला साइड याँ इधर की साइड लेनी है इधर की साइड नहीं लेनी है दो फंदों में से हमने ये साइड ले ली है धाग हम ऐसे निकालेंगे दोनों मैंसे और यहां पर हम हमारा यह एक फंदा हमारा घट चुका है इसे हम यहां लगा देंगे धागी को घटाते समय हम यहां पर चार फंदों की बार पांचवा फंदा है उसे हम घटाएंगे तो हम यहां पर सिंगल पंदेल लेते हैं यहां चावल यहां हमने पहला दूसरा तीसरा और यह चौथा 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 सावल हमने लिये हैं सिंगल उसकी बाद हमने इसको बचाना आए उसciones से एक इससा हमने इसका लिय इसका लिया पर इस गूमाया करुषिया और इस तरह अगर्य लिए हमारा गड्ड गया एई- कॉर्ड ने काला द्गयर हमारा घट गया हमुन आर अर स Dutch लो हमद एक, दो, तीन, चार हम सिंगल फंदे लेंगे उसके बाद फिर फंदा गटाएंगे एक, दो, तीन, चार, चार ले लिया हमने, देखिए, फिर से हम फंदा गटाएंगे, ऐसे, इस तरह से, भागा लिया, फंदा हमारा गट गट गया है, तो हम यह आपर चार फंदे फिर से लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार ले लिया है, उसके बाद फिर फिर से हम घटाना चुरू करेंगे, हम इस तरीके से भी हम घटा सकते हैं, एक और तरीका मैं आपको घटाने का बता रही हूं, लेकिन उस से सफाई नहीं आती है, फिर भी मैं आपको बता देती हूं, इस में से एक फंदा लिया है, दूसरी में से भी चावल लिया, इस तरह दागा निकाला, और इन तीनों को एक साथ इस तरह से आप निकालके भी घटा सकते हैं, इस तरह से भी आप इसको घटा सकते हैं, लेकिन वो अलग ही दिखाई देता है, फंदा मोटा, इसलिए हम जो तरीका मैंने आपको बताया था, वो इसमें चहरे पर नजर नहीं आता है, तो हम इसलिए इस तरीके से इस फंदे को घटाते हैं, इसमें आपको पता नहीं चलता है कि आपने यहां फंदा घटाया है, यहां पर पता नहीं चलता है कि फंदा घटाया है, तो इसमें बहुत शफाई आती है, और हम दूसरे तरीके से घटाते हैं तो अलग ही वो दिखाई देता है तो हम इस पूरी लैन इसको complete कर लेते हैं तीन के बाद चार हम फंदे लेंगे उसके बाद पांचा फंदा हम इस तरीके से घटा देंगे ये लास्ट में पाच फंद हम घटा चुके हैं, हम यहां आ गए हैं, उसके बाद हमें यहां पर तीन फंदे हमको यहां पर लेने हैं, फिर चौथा हमें घटा आना हैं, एक, दो, यह तीन फंदे हमने ले लिए और यह फिर चौथा हमने घटा दिया, उसके पाद फिर से हम तीन फंदे लेंगे, एक, दो, तीन चावल ले लिए हमने यह, उसके बाद चौथा और पांच मां इस तरीके से हमें एक कर देना हैं, और यह हमारा घट गया, फिर एक, दो, दो, तीन, और यह चौथ हमने, घटा दिया, इस तरह से हम पूरी लाइन कर लेंगे, नेक्स लाइन हमारी दो फंदे हम लेंगे, फिर तीसरा घटा देंगे, उसके बाद फिर हम लाइन बनेंगे, तो उसमें एक फंदा लेंगे, फिर दूसरा घटा देंगे, फिर लास्त में हमारा एक ही फंदा चलता है, जब तक हो बंद नहीं हो जाता है, और जब तक हमारा इतना छोटा होल रह जाएगा, तब तक हम इसको घटाते रहेंगे, इसी तरह से, दो के बाद एक, फिर एक के बाद एक, अभी हमारा तीन के को इसमें बढ़न से लाइड नहीं रहा जाता है हमें को ठीक हमें कॉल ना चोड़ना परता है हम इसमें कौटन भरेंगे से गुश्चा के साथ यह जा सकते हैं इस तरह से ताकि बाद में हमें बरने फरेशानी न हो, कि असके साथ के साथ भी कौटन बरते जा सकते हैं इस तरह से तो हमाराइयद पूरा बन जाएगा, तो हमें इसे तयार कर लेते हैं जो आपाँ देखिए इतना हमाँ रहा गया है कि on the एक के बाद दूसरा थेत्स यह यह भूमार है कि इस तरह हंतना सा होड गया है आप में सो कॉटन भर देंगे कि हमने इसमें कॉटन कर लिए भर लिन असंसे मरा से यह यह तिरिढ़ा है ऑद समधने इसकी तरह देखाया पेट बनानाना ने लिचलायस्ता वह बनाना है उसके लिए भी हम हमें सेमी इसी तरह से इंट इतार खृत लोकी हैs बाउर गॉर आप्षिक लिए में दूसरी भाल भी हम फैले से वह से त्यार के वह लार ले iPhone सहं से थे लेंगे हमने दॉनों बना लिए हैं दॉनों बॉल्स को हम एक सैड में रख देंगे अब हम इसका यह वाला पैर बनाएंगे इसको बनाने के लिए वही मैजिक सरकल गनाएंगे और उसमें छे चावल लेंगे यह मैजिक सरकल गनाके उसमें हम छे चावल लेंगे चे चावल हमने ले लिए हैं अब हम इसको टाइट कर देंगे और पहले चावल में से उसी तरह से जिस तरह से हमने हैड बनाया था सिर बनाया था अब हमने बना लिया है अब वही पहला चावल हम सिंगर देंगे दूसरा डबल लेंगे सारे चावलों में से हम डबल डबल ही लेंगे यह हमने सभी में से डबल लिया है डबल एक में से दो बार एक में से दो बार सभी में से ले लेंगे यह लास्ट कुमारा इसमें से भी हम दो बार निकालेंगे अब हम इसको एक सिंगर दूसरे में दो बार डबल पहला हम देंगे सिंगर दूसरे एक में से दो बार डबल सिंगल डबल जिए अगांकर दूसरे समें से ले लेगे सिंगर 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 डबल